Good morning dear students. चलिए एनसीईआरटी class-9th का सॉल्यूशन चल रहा है। इसमें अपन चैप्टर नंबर वन पूरा कंप्लीट कर चुके हैं। आज से आज इस क्लास में अपन चैप्टर नंबर टू स्टार्ट कर रहे हैं my dear students. Chapter number जो टू है अपना वो है Polynomial. My dear students, Polynomial पहले तो नहीं आपने पढ़ा, लेकिन इससे रिलेटेड कुछ चीजें आपने पहले जरूर पढ़ी है। चलिए मैं शुरू करता हूँ। Polynomial होते क्या है, तो उसके लिए थोड़ा सा अपन जो अपन ने पिछले चैप्टर में जैसे पढ़ा, पिछले चैप्टर में अपन ने क्या पढ़ा, कुछ नंबर्स ऐसे पढ़े जैसे जीरो वन टू थ्री, है ना। इसके अलावा माइनस वाले पढ़े, minus one minus two minus three, इस टाइप के कुछ नंबर्स पढ़े थे माय डियर स्टूडेंट। इनको बोला जाता है constant. This is constant. Okay. इसके अलावा पिछली कक्षा में अपने कुछ वेरिएबल्स पढ़े। वेरिएबल किसी भी टाइप का हो सकता है, जैसे बी सी बी ए, है ना, या एक्स वाई जेड, इनको क्या बोलते थे, कोई ना कोई वेरिएबल। <clears throat> ये क्या होते हैं, वेरिएबल। इसके अलावा अपन ने जो लास्ट चैप्टर, इसके पहले चैप्टर में पढ़ा था, होल नंबर जीरो से जो स्टार्ट होते थे वन टू थ्री, है ना, फोर फाइव, ये क्या होते थे डियर स्टूडेंट्स, होल नंबर। ये तीन वैल्यू ही क्यों मैंने इस पर लिखी है होल नंबर, क्योंकि ये तीन से ही जो है मिलकर आपका बनता है Polynomial. कैसे बनता है वो मैं आपको बता रहा हूँ, Polynomial कैसे बनता है। माय डियर स्टूडेंट, कोई एक कांस्टेंट लिया जाए, कोई एक कांस्टेंट, ध्यान से देखिएगा, ओके, कॉन्स्ट और उस कांस्टेंट में इंटू जाए, इंटू किया जाए वेरिएबल का, वेरिएबल का, और वेरिएबल की पावर कोई होल नंबर हो, वेरिएबल की पावर कोई होल नंबर हो, तो इस क्वांटिटी को बोलते हैं Polynomial. इस क्वांटिटी को क्या बोलते हैं, <clears throat> Polynomial. फॉर एग्जाम्पल, चलिए इसमें से लेता हूं मैं, एक कांस्टेंट लिया मैंने सपोज थ्री, है ना, वेरिएबल यदि मैंने देखा एक्स ले लिया और होल नंबर मैंने ले लिया इसका टू, तो जो क्वांटिटी बनी माय डियर स्टूडेंट्स, इसको बोला जाता है Polynomial, इसको अब बोला जाता है Polynomial. और क्लियर बोलोगे तो इसको बोलेंगे x में Polynomial, है ना, Polynomial. अब Polynomial में भी माय डियर स्टूडेंट क्या होता है, देखिए ये जो थ्री है, जो जो चीजें समझा रहा हूँ ध्यान से देखिएगा क्योंकि ये सारी काम आने है। ये जो थ्री है इसको बोला जाता है कोफिशिएंट, दिस इज कोफिशिएंट। और बोलो तो इसको कोफिशिएंट ऑफ एक्स, यदि एक्स के प्रोडक्ट में है तो इसको कोफिशिएंट ऑफ एक्स बोलेंगे। ये जो टू है माय डियर स्टूडेंट एक्स की पावर में, इसको सिंपली अपन क्या बोलते हैं, पावर। यहाँ पर आप इसको एज अ डिग्री कंसिडर करिए, इसको क्या बोलेंगे, डिग्री। नोट डाउन करते चलिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं, छोटी छोटी चीजें हैं लेकिन समझना जरूरी है। तो थ्री एक्स की पावर दो को मैंने Polynomial बोला, Polynomial इन एक्स जरूर बोल सकते हो इसको। जो पावर थी उसको बोलते हैं डिग्री, और जो एक्स के प्रोडक्ट में माय डियर स्टूडेंट उसको बोलते हैं अपन कोफिशिएंट ऑफ एक्स। कुछ और इंपॉर्टेंट चीजें हैं, मैंने जैसे अभी इसको बोला था कि इसको मैं Polynomial इन एक्स बोलता हूँ, और रिप्रेजेंट कैसे करेंगे, अब इंपॉर्टेंट चीज ये है। चलिए, तो Polynomial को रिप्रेजेंट करते हैं पी से, और यदि एक्स के फॉर्म में है तो ब्रैकेट में लगाते हैं एक्स, है ना। इसको क्या बोलेंगे, Polynomial in x, Polynomial in x, ठीक है। Polynomial इन एक्स मतलब इस तरीके का कोई भी एग्जांपल ले लीजिए, टू एक्स की पावर थ्री। जरूरी नहीं है कि एक्स के फॉर्म में ही हो, है ना। यदि y के फॉर्म में रहा तो उसको इस तरीके से रिप्रेजेंट करेंगे, और इसको क्या बोलेंगे, Polynomial in y, Polynomial, Polynomial in y। ध्यान से देखते हो, बड़े आराम से मैं आपको समझा रहा हूँ। इस तरह का कोई भी फॉर्म हो सकता है, थ्री वाई का स्क्वायर प्लस वन भी हो सकता है, प्लस में भी कुछ हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं है ना, पी वाई। इसके अलावा भी जितने भी वेरिएबल प्रेजेंट है दुनिया में उनके फॉर्म में, सपोज एक एग्जांपल मैंने टी का ले लिया, टी के फॉर्म में भी हो सकता है, तो ये Polynomial इन टी हो जाएगा डियर स्टूडेंट्स, है ना। क्वांटिटी किसी भी तरीके से हो सकती है, जैसे हम माइनस फाइव टी की पावर टू हो गया, मतलब जिस वेरिएबल के फॉर्म में, अगर ऐसा कब, कभी ऐसा भी होगा कि एक ही इक्वेशन में दो दो वेरिएबल भी आएँगे, मैं बताऊँगा आपको उसका भी इंपॉर्टेंट। अभी केवल आप इतना समझे चलिए, ये समझ लिया तो इसको नोट डाउन कर लीजिए, मैं इसको रिमूव कर रहा हूँ थोड़ा सा। इसके आगे कुछ चीजें और समझनी इस चैप्टर में अपना को।
Polynomial in x, polynomial in y, है ना, Polynomial इन टी, पावर समझा, सॉरी डिग्री जिसको अपन ने बोला, है ना। नाउ अब मैंने आपको बताया, यदि एक ऐसा एग्जांपल फाइव एक्स की पावर फोर, बस इसके साथ कुछ नहीं जुड़ा, <clears throat> इसमें टर्म कितनी दी है स्टूडेंट्स, कितनी टर्म है? वन टर्म, प्लस में कुछ नहीं है ना इसके, वन टर्म है यदि, तो इसको हम बोलेंगे मोनोमियल। यदि वन टर्म वाली इक्वेशन है, है ना, वन टर्म वाली इक्वेशन है तो उसको क्या बोलेंगे? मोनोमियल। ठीक है, यदि इस तरीके से हो फाइव एक्स की पावर दो plus six x, total term कितनी? एक और दो। यदि दो टर्म हो तो इसको बोला जाता है बाइनोमियल। दो टर्म हो तो इसको बोलते हैं बाइनोमियल। कितनी टर्म? टू टर्म्स वाली इक्वेशन को। क्लियर? <clears throat> तीन भी हो सकती है। चलिए एक इक्वेशन लेते हैं, six x square plus five x plus two, एक कांस्टेंट है लेकिन उसको एज अ टर्म कंसिडर किया जाएगा, तो एक दो और तीन कितनी है, तो इसको बोला जाता है डियर स्टूडेंट्स ट्राइनोमियल। क्या बोलेंगे? ट्राइनोमियल। कितनी टर्म होनी चाहिए? थ्री टर्म्स, है ना, ट्राइनोमियल। ओके, अच्छा तीन से ज्यादा भी टर्म हो सकती है डियर स्टूडेंट्स, तीन से ज्यादा, suppose for example five x की power three plus two x plus two x का square plus six x plus two, ठीक है। जब एक तीन से भी ज्यादा टर्म है तो उसको बोला जाता है डियर स्टूडेंट्स Polynomial. उसको क्या बोलेंगे? Polynomial. Polynomial more than greater than three terms, ऐसा लिख सकते हो। तो यहाँ से मैंने आपको तीन चीजें जो क्लियर करी कि यदि एक टर्म हो तो उसको क्या बोलेंगे, दो टर्म हो तो उसको क्या बोलेंगे, है ना, थ्री टर्म्स हो तो उसको क्या बोलेंगे, ये अपन ने क्लियर करा। एक और फैक्ट समझना डियर स्टूडेंट ध्यान से, इधर आ जाओ। चलिए मैं आपसे यदि क्वेश्चन करूँ कि क्या x एक Polynomial है, तो Polynomial के लिए जरूरी क्या है अपने पास? Polynomial के जरूरी है कि एक कांस्टेंट हो, अगर आपसे कोई क्वेश्चन करता है तो अपने को क्या चेक करना है कि क्या एक कांस्टेंट है, क्या साइड में एक वेरिएबल है, है ना, और क्या वेरिएबल की पावर होल नंबर है, क्या वेरिएबल की पावर होल नंबर है, ये चेक कर लीजिए। अगर है तो वो एक वेरिएबल है। चलिए यहाँ चेक करा तो इस x के प्रोडक्ट में वन है और इस x की पावर वन मान ले तो कोई दिक्कत है क्या, है ना, x पावर वन मान ले तो एक कांस्टेंट हो गया, एक वेरिएबल हो गया, एक होल नंबर हो गया, तो ये क्या है, एक Polynomial है। Yes this is polynomial. Again एक क्वेश्चन मैंने करा, क्या टू एक Polynomial है डियर स्टूडेंट्स, है ना, टू एक कांस्टेंट है। यदि प्रोडक्ट में मैंने एक वेरिएबल मान लिया और उसकी पावर जीरो मान लिया तो एक्स की पावर जीरो होता क्या है, एक होता है, तो कोई फर्क नहीं पड़ना है। तो देखोगे तो एक कांस्टेंट हो गया, एक वेरिएबल हो गया, उसकी पावर जीरो भी एक होल नंबर है, ये भी क्या है, yes this is polynomial, this is polynomial. Clear है, ये एक Polynomial है। ठीक है, इतना कंसेप्ट यदि क्लियर है तो अपन आगे बढ़े, इतना कंसेप्ट यदि क्लियर है तो आगे बढ़ते हैं। Polynomial जो चैप्टर है उसका अपना इंट्रोडक्शन पार्ट चल रहा है डियर स्टूडेंट्स, ठीक है। उसकी एक्सरसाइज 1.1 पढ़ने से पहले जो कंसेप्ट है वो मैं आपको क्लियर करना चाह रहा हूँ, क्योंकि ये अगर क्लियर रहेगा तो आपको एक्सरसाइज 1.1 और उसके बाद की जितनी भी एक्सरसाइज आने वाली है बड़ी आसानी से बन जाएगी। ठीक है, नाउ कुछ और चीजें देखिए। यदि यहाँ मैंने लिखा सिक्स एक्स, क्या लिखा है, केवल सिक्स एक्स। यदि मैं इसकी डिग्री की बात करूं, मैंने क्या बताया था आपको कि जो कुछ कोई टर्म होती है जैसे टू एक्स की पावर थ्री, तो इसको बोलता हूं मैं डिग्री, इसको मैं क्या बोलता हूँ, डिग्री। ध्यान से देखिएगा, डिग्री। यहाँ क्या है, पावर में वन है, पावर में वन है। यदि पावर या डिग्री, सॉरी डिग्री यदि वन हो, यहाँ डिग्री कितनी है, वन, किसी Polynomial की डिग्री वन हो, डिग्री कितनी है, वन, Polynomial की डिग्री वन हो तो उसको बोला जाता है डियर स्टूडेंट्स लीनियर Polynomial. क्या बोलते हैं, लीनियर Polynomial, लीनियर Polynomial. कुछ और कैटेगराइज करेंगे, ठीक है। एक अदर एग्जांपल लेता हूं मैं, थ्री एक्स की पावर टू प्लस एट। चलिए टर्म तो दो है, कोई दिक्कत नहीं। डिग्री कितनी है, हाँ, डिग्री के बेस जो कैटेगराइज किया गया वो बता रहा हूँ। डिग्री टू है जब किसी Polynomial में मैक्सिमम डिग्री जो है, है ना, मैक्सिमम पावर जो है वही डिग्री होती है, और मैक्सिमम डिग्री यदि टू है तो उसको बोलते हैं क्वाड्रेटिक Polynomial। क्वाड्रेटिक Polynomial डिग्री कितनी है यहाँ? टू। अगेन थर्ड देखिए, एक और एग्जांपल लेता हूं मैं भी। सिक्स एक्स की power three plus seven x, यहाँ कितने हैं Polynomial? दो जुड़े हुए हैं माय डियर, लेकिन यहाँ पर पावर एक है और यहाँ पर पावर दो है। जब भी किसी Polynomial में नंबर ऑफ पावर ज्यादा हो तो उसकी अधिकतम पावर को देखा जाता है, है ना। मैक्सिमम पावर कितनी है, कितनी है? थ्री। तो जो मैक्सिमम पावर है वही उसकी डिग्री हो जाएगी। तो माय डियर स्टूडेंट्स कितनी है? थ्री। यदि थ्री है तो उसको बोला जाता है क्यूबिक Polynomial। क्या बोलेंगे? क्यूबिक Polynomial। ध्यान से देखिएगा, बहुत सारी चीजें, बहुत सारे कंसेप्ट है, मैं एक एक करके क्लियर इसीलिए कर रहा हूँ। इसको बोलते हैं क्यूबिक Polynomial। क्लियर है इतना? यदि पावर थ्री है तो क्यूबिक Polynomial, यदि टू है तो क्वाड्रेटिक Polynomial, है ना। यदि चार आ जाएगा तो अपन उसका कंसेप्ट में जब क्वेश्चन आएगा तभी आपको क्लियर कर दूंगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। चलिए, तो जितना कंसेप्ट सिखाया है माय डियर स्टूडेंट्स आपको मैंने, है ना, इस पर बेस्ड आपकी जो है एक्सरसाइज 2.1 है। क्वेश्चन देखेंगे अपन 2.1 के डायरेक्ट क्या है। चलिए, एक्सरसाइज 2.1 के क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूँ। एक एक्सरसाइज 2.1 के जो क्वेश्चन है डियर स्टूडेंट्स, वो पूरे जो है जो आपको अभी कंसेप्ट सिखाए गए उसी के बेस्ड है, ठीक है। ये अपनी एक्सरसाइज 2.1 और इसका जो पहला क्वेश्चन है वो ये है।
Question number one, question number one का पहला पार्ट पहले देखते हैं अपन। ओके, क्वेश्चन वन है, which of the following expression are polynomial in one variable which are not, state reason for your answer. अपने बहुत सारे क्वेश्चन दिए उनने और बोला कि इन एक्सप्रेशन में से कौन सा Polynomial वन वेरिएबल में है। इंपॉर्टेंट बात यह है डियर स्टूडेंट्स, आपको ये ध्यान जरूर रखना है ना, वन वेरिएबल में कौन सा है ये, ठीक है, वन वेरिएबल में कौन सा है ये पूछा, one variable and which are not, और कौन सा नहीं है, state reason for your answer. ठीक है, पहला क्वेश्चन जो दिया फोर एक्स की पावर टू, ये प्रोडक्ट में नहीं ध्यान रहे, ये है फोर एक्स की पावर टू है minus three x plus seven है। क्लियर है? इसका पार्ट नंबर वन क्या है, फोर एक्स की power two minus three x plus seven x, ये Polynomial है या नहीं, पहली बात चेक करें माय डियर स्टूडेंट। तो यहाँ इस टर्म में देखा अपन ने, ध्यान से देखिएगा, इस टर्म में देखा तो है फोर कांस्टेंट है। Polynomial के लिए कंडीशन क्या है, यहाँ लिख लीजिए। चलिए, Polynomial की कंडीशन है कि यहाँ एक कांस्टेंट होना चाहिए, ओके, यहाँ एक वेरिएबल होना चाहिए, ओके, और वेरिएबल की पावर, एक कांस्टेंट वेरिएबल, वेरिएबल की पावर होना चाहिए होल नंबर, होल नंबर। ये कंडीशन है, अगर सेटिस्फाई हो रही तो वो एक Polynomial है। यहाँ देखिए, अगर फोर एक्स की power two minus three x plus seven, तो यहाँ तो एक कांस्टेंट है, वेरिएबल है, उसकी पावर टू है। यहाँ देखिए थ्री एक कांस्टेंट है, वेरिएबल है और उसकी पावर वन है, मान सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ देखिए तो यहाँ सेवन और इसके प्रोडक्ट में एक्स की पावर जीरो मान सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है ना। तो यहाँ क्या बोलेंगे, एस, आंसर देंगे एस, दिस इज Polynomial, यहाँ लिख देंगे ये एक Polynomial है। ठीक है, क्वेश्चन खत्म। सेकेंड पार्ट देखिएगा, ध्यान से देखिए, सेकेंड पार्ट है y की power two plus root two y की पावर, है ना, यही है, ये y की पावर जीरो में लगा देता हूँ यहाँ। तो पहली टर्म में वन कांस्टेंट है, ध्यान से देखिए वन कांस्टेंट है, वेरिएबल y है और y की पावर टू एक होल नंबर है, इसलिए ये तो हो गई Polynomial. सेकेंड टर्म में भी रूट टू एक कांस्टेंट है, y की पावर जीरो है ना, तो यहाँ भी बोलेंगे yes it is polynomial, it is polynomial. बहुत आसान है, अपनी जो कंडीशन है Polynomial को चेक करने की वो सेटिस्फाई होना चाहिए। ओके, क्वेश्चन नंबर थर्ड इसका जो दिया है <clears throat> three under root T, three under root T plus T under root two. ध्यान थोड़ा सा सिंप्लीफाई करा तो इसको क्या लिखूँगा, थ्री टी की पावर, जब भी कोई रूट के बाहर निकलता तो उसकी पावर वन बाई टू होती है dear, into T under root two. चलिए यहाँ चेक करा तो यहाँ तो एक कांस्टेंट है, एक टी है, मतलब वेरिएबल है, उसकी पावर वन है, तो होल नंबर ये तो हो गया Polynomial. लेकिन डियर स्टूडेंट्स ये देखिए यहाँ एक कांस्टेंट थ्री है, वेरिएबल टी है, लेकिन उसकी पावर एक बटे दो है, और एक बटे दो क्या है, एक बटे दो होल नंबर नहीं है। यदि पूरी इक्वेशन में एक भी Polynomial, एक टर्म भी Polynomial नहीं है तो वो पूरी इक्वेशन Polynomial नहीं होगी, इसलिए इसका आंसर जो होगा नो। रीजन दे सकते हो नॉट Polynomial because, ये क्या है, नॉट Polynomial है ना, बिकॉज यहाँ लिख सकते हो because one by two is not whole number, is not one by two is not a whole number, ये रीजन दे सकते हो उसको, not a whole number. Clear. Question number fourth इसका बहुत आसान है डियर स्टूडेंट, अगर आपके कंसेप्ट क्लियर है तो बहुत आसान है। y प्लस टू अपॉन में y, कोई दिक्कत? इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करेंगे तो ये हो जाएगा y प्लस टू वाई की पावर माइनस वन। ठीक है, पहला वाला तो सेटिस्फाई हो रहा है, कांस्टेंट वन हो गया, y की पावर वन हो गया, वेरिएबल y हो गया। सेकेंड टर्म में देखोगे तो टू वाई की पावर माइनस वन, जिसमें माइनस वन जो है वो एक होल नंबर नहीं है, इसलिए ये नॉट Polynomial, ये Polynomial नहीं है। क्लियर, ये Polynomial नहीं है। रीजन क्या देंगे फिर से वही, बिकॉज जो माइनस वन है not a whole number, minus one क्या है, होल नंबर नहीं है।
होल नंबर नहीं है, minus one. Clear? Fifth part and last part इसका बड़ा इंपॉर्टेंट देखिएगा, x की पावर टेन प्लस y की पावर थ्री, ध्यान से देखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एंड एंड t की power fifty. Clear my dear students? पहली टर्म देखी तो पहली टर्म जो है Polynomial की, अ, जो शर्त है उसको सेटिस्फाई कर रहे हैं, कांस्टेंट है, वेरिएबल है, पावर टेन है, होल नंबर है, चलेगा। सेकंड देखा y है ना, y में भी कांस्टेंट है, वेरिएबल है, पावर है। थर्ड में भी कांस्टेंट है, वेरिएबल t है और पावर फिफ्टी है। लेकिन एक बात है डियर स्टूडेंट्स, अपने को क्वेश्चन में पूछा था कि इन वन वेरिएबल, ये देखिए, इसलिए मैंने आपको इसको मार्क करके बताया, इन वन वेरिएबल में है क्या ये? नहीं, यहाँ तो कितने वेरिएबल है? तीन वेरिएबल है, एक्स वाई एंड टी। तो ये जो है ये एक Polynomial वन वेरिएबल में नहीं, इसका रीजन लिखेंगे, this, this is not a polynomial, this is not a polynomial in one variable, in one variable, ये लिखना जरूरी है स्टूडेंट्स, है ना। वेरिएबल वन वेरिएबल में Polynomial नहीं है, बट इट Polynomial क्या लिख देंगे, परंतु ये जो है it's Polynomial in three variable, Polynomial in three variable, एक वेरिएबल में तो नहीं है लेकिन थ्री वेरिएबल में जरूर Polynomial है। तो माय डियर स्टूडेंट, ऐसा सिंपल सा लिख के आओगे तो ये जो क्वेश्चन है आपका पूरा कंप्लीट आसानी से हो जाएगा। ठीक है, नोट डाउन कर लीजिए। इसके बाद अपन क्वेश्चन नंबर सेकंड पे चलते हैं। इसके बहुत आसान है क्वेश्चन, ठीक है। ये जितने क्वेश्चन करे इसमें आपके सारे कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए। Polynomial कौन कौन से Polynomial हो सकते हैं, है ना, वन वेरिएबल में कैसे हो सकता है, या जैसे लास्ट क्वेश्चन में मैंने आपको बताया थ्री वेरिएबल में, है ना, वन वेरिएबल में तो Polynomial नहीं था लेकिन थ्री वेरिएबल में जरूर था, एक्स वाई एंड टी में, एक्स वाई एंड टी में।
चलिए नाउ क्वेश्चन नंबर दो देखते हैं इसका क्या है। क्वेश्चन नंबर दो ये अपने को दिया है। Write the coefficient of x square in each of the following. X square का कोफिशिएंट लिखना डियर स्टूडेंट्स, ये क्या है आपका x का स्क्वायर, x का स्क्वायर, x स्क्वायर के कोफिशिएंट लिखना। देखिए अपने कुछ टर्म दी उसने, कोफिशिएंट क्या होता है मैंने आपको क्लियर बताया था कि ये जो क्या होता है, देखो एक होता है कांस्टेंट है ना, एक होता है कोई वेरिएबल, एक होता है कोई वेरिएबल उसकी पावर होल नंबर, यही होता है अपना Polynomial. ये जो कांस्टेंट है डियर, एक्स के प्रोडक्ट में वाई के प्रोडक्ट में, मतलब वेरिएबल के प्रोडक्ट में, वो आपका क्या है, कोफिशिएंट है। देखिए जैसे क्वेश्चन डायरेक्ट आ जाए, अपन क्वेश्चन नंबर वन पे है, है ना, तो क्वेश्चन नंबर वन मेरे को दिया है टू प्लस एक्स का स्क्वायर प्लस एक्स। अपने को निकालना किसका है, केवल एक्स स्क्वायर का। देखिए कोफिशिएंट तो एक्स का भी होगा, लेकिन एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट निकालना है, तो यहाँ क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर ये रहा और इसका कोफिशिएंट मतलब प्रोडक्ट में जो है वन कांस्टेंट, तो आंसर हो जाएगा coefficient is one, coefficient, coefficient is one. कोई दिक्कत? सेकेंड पार्ट देखिए इसका, बहुत आसान आसान क्वेश्चन है। टू माइनस एक्स की पावर टू प्लस एक्स की पावर थ्री। अब देखिए यहाँ एक्स की पावर थ्री भी है, लेकिन अपने को क्वेश्चन में पूछा किसका कोफिशिएंट, एक्स स्क्वायर का। यहाँ पर एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा आपका माइनस वन, है ना, साइन सहित लेना है आपको। क्वेश्चन नंबर थर्ड फटाफट देखिएगा, pi by two into x का स्क्वायर प्लस एक्स।
एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट कौन है dear students? Pi by two आपका आंसर हो जाएगा। फोर्थ पार्ट देखिए, चलिए फोर्थ पार्ट है root two x minus one. यहाँ पर एक्स स्क्वायर वाली टर्म है क्या डियर स्टूडेंट्स? नहीं है। तो आप इसको ऐसा कंसीडर कर सकते हो दिमाग में, तो एक्स स्क्वायर की टर्म नहीं है तो उसको ऐसा कंसीडर करके कि जीरो का एक्स स्क्वायर में यदि प्रोडक्ट होगा तो जीरो ही आ जाएगा, कोई फर्क नहीं पड़ना इक्वेशन को। तो यहाँ जो आंसर हो जाएगा कि एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट क्या है dear student? Zero. Clear? X square का कोफिशिएंट क्या हो जाएगा यहाँ? जीरो। तो ये था अपना क्वेश्चन नंबर दो, जिसमें आपको केवल कोफिशिएंट फाइंड आउट करना था। ठीक है, नाउ क्वेश्चन नंबर तीन देखेंगे इसके बाद। बहुत आसान था ये, है ना, कोफिशिएंट फाइंड आउट वाला क्वेश्चन था, सिंपल सा। अगर आपको x के कोफिशिएंट पूछता तो भी आप आसानी से देख सकते तो जिसका पूछ रहा है उसके प्रोडक्ट में क्या है, और ध्यान देना है अपने को साइन सहित देखना है वैल्यू को। कैसे देखना है? साइन सहित। यदि नेगेटिव है तो नेगेटिव, पॉजिटिव तो पॉजिटिव, यदि कोई और कांस्टेंट है तो वो देखना है। जैसे यहाँ पर पाई बाई टू भी था एक कांस्टेंट, है ना, यहाँ पर पाई बाई टू भी एक कांस्टेंट था। नाउ क्वेश्चन नंबर थर्ड देखेंगे। क्वेश्चन नंबर थर्ड दिया है डियर स्टूडेंट्स, एक चलिए क्वेश्चन थर्ड पूरा ये दिया है, give one example each of the binomial of degree 35 and of monomial of degree 100। ध्यान से सुनिएगा, उन्हें क्वेश्चन में डायरेक्ट अपने से ये पूछा कि एक ऐसे एग्जांपल दीजिए each of binomial of degree, एक तो 35 डिग्री वाला बाइनोमियल हो और एक 100 डिग्री वाला मोनोमियल हो। ध्यान से सुनिए, बाइनोमियल मैंने आपको क्या बोला था, जिसमें दो टर्म हो, है ना, जिसमें दो टर्म हो डियर स्टूडेंट उसको हम बाइनोमियल बोलते हैं। और मोनोमियल मैंने किसको बोला था, जिसमें एक टर्म हो। क्लियर? तो आपको यहाँ बस सिंपल एग्जांपल देके बताना है। एग्जांपल नंबर वन, आप बाइनोमियल का यदि दे रहे हो, है ना, बाइनोमियल का एग्जांपल, बाइनोमियल क्या हो जाएगा देखिए, है ना, बाइनोमियल का एग्जांपल जिसमें मैक्सिमम डिग्री कितनी हो, थर्टी फाइव, लेकिन टर्म तो दो चाहिए। चलिए एक टर्म तो मैंने कोई सी लिख ली, फाइव एक्स की पावर टेन, और एक मैक्सिमम डिग्री वाली लिख लीजिए, नंबर कोई सा भी चलेगा डियर स्टूडेंट, सब जरूर है, सिक्स एक्स की पावर थर्टी फाइव, ये एग्जाम्पल हो जाएगा आपका। मैक्सिमम पावर कितनी है, थर्टी फाइव, और दो टर्म है इसलिए ये बाइनोमियल है। सेकेंड उसने क्या पूछा कि मोनोमियल हंड्रेड डिग्री का कोई सा भी ले लीजिए, चलिए ये फाइव वाई की पावर हंड्रेड ले लेता हूँ, कोई दिक्कत है, एक ही तो टर्म चाहिए। ये क्या हो गया आपका मोनोमियल, और पावर कितनी हो गई हंड्रेड। बहुत सिंपल क्वेश्चन पूछा था ना, किसी को लगता है कि डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ रहा कैसे बनेगा, बड़ा आसान क्वेश्चन है डियर, ठीक है। हटा दूं बस ये एग्जांपल देखिए ना, क्वेश्चन कंप्लीट हो गया आपका। एग्जांपल देखिए, question complete. Now question number four, question number four dear, देखिए, write the degree of each of the following polynomial. Dear students, अपने कुछ क्वेश्चन नीचे दिए हैं जिनकी अपने को क्या करना है, डिग्री फाइंड आउट करके बताना है, है ना। डिग्री होती क्या है, मैंने आपको बताया था कि एक एग्जांपल ले लीजिए, एक पॉलिनोमियल जैसे थ्री एक्स की पावर टू, तो ये जो होती है इसको पावर बोल लो या डिग्री, इतना तो क्लियर है, पावर बोलो या डिग्री। चलिए क्वेश्चन नंबर वन पे आ जाए सीधे अपन इसके। क्वेश्चन नंबर वन दिया अपने को, फाइव एक्स की पावर थ्री प्लस फोर एक्स की power two plus seven x. My dear student, जब भी ऐसा क्वेश्चन आए आपको पहले तो ये देखना है पूरी इक्वेशन में कि हाईएस्ट पावर कितनी है। देखिए यहाँ भी पावर है, पावर यहाँ भी है वन, यहाँ टू है, थ्री, तो इन सबको जोड़ना नहीं है आपको। आपको जो हाईएस्ट पावर दी है, ठीक है, जैसे हाईएस्ट पावर कितनी है थ्री, तो ये जो है इस पॉलिनोमियल की डिग्री हो जाएगी, ये जो है इस पॉलिनोमियल की डिग्री हो जाएगी। तो यहाँ कितनी लिखेंगे, डिग्री, डिग्री लिखेंगे अपन यहाँ थ्री। ब्रैकेट में चाहो तो याद रखने के लिए लिख लो, हाईएस्ट पावर।
हाईएस्ट पावर जो है इस डिग्री। किसी भी Polynomial में जो हाईएस्ट पावर रहेगी वो क्या रहेगी? Degree. Clear? Question number second देखिए, बस ये आंसर हो गया। सेकेंड है फोर माइनस वाई की पावर टू, कितनी है? फोर माइनस वाई की पावर टू में डिग्री कितनी हो गई? टू। एक ही वेरिएबल पर डिग्री पावर दिख रही है, आंसर हो गया टू। थर्ड पार्ट देखिए फटाफट, five t minus root seven, T की पावर कितनी है? टी की पावर वन है, इसलिए हाईएस्ट भी वही है, इसलिए डिग्री हो गई वन। फोर्थ पार्ट देखिए इसका, थ्री लिखा है केवल माय डियर, यहाँ डिग्री कैसे निकालोगे? सिंपल सा इसको ऐसा कंसिडर कर सकते हो कि जो प्रोडक्ट में है x की पावर जीरो है, है ना, x की पावर जीरो है, इसका मतलब यहाँ डिग्री हाईएस्ट जीरो है। <clears throat> सिंपल सा इसको इस तरह का जिस Polynomial की, जिस Polynomial की डिग्री जीरो होती है ना, उसको जीरो Polynomial भी बोलते हैं। लिख लीजिए, उसको क्या बोलते हैं? जीरो Polynomial, जीरो Polynomial भी उसको बोला जाता है। क्लियर? ओके, नोट डाउन कर लीजिए माय डियर स्टूडेंट्स। इसके बाद जो है क्वेश्चन नंबर, इस एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर फोर्थ पे आ जाइए, लास्ट क्वेश्चन है। देखिए इसमें जो पाँच क्वेश्चन दिए इसमें Polynomial से रिलेटेड सारे कंसेप्ट आपके क्लियर हो जाते हैं, Polynomial से रिलेटेड सारे कंसेप्ट क्लियर हो जाते हैं। ओके, क्वेश्चन नंबर फाइव पे क्या दिया है मैं आपके सामने लाता हूँ। ये रहा question number five. Question five है सिंपल सा, classify the following as linear, quadratic and cubic Polynomial. बड़े सिंपल क्वेश्चन है माय डियर स्टूडेंट्स। <clears throat> मैंने आपको ये सारे कंसेप्ट एक्सरसाइज स्टार्ट करने के पहले ही समझा दिए थे। अपने को इसमें से लीनियर, क्वाड्रेटिक और क्यूबिक पहचानना है। लीनियर, यदि मैं आपको इंट्रोड्यूस जो शुरू में किया था, लीनियर का मतलब क्या? लीनियर वो होगा जिसकी डिग्री क्या होगी, वन, है ना। क्वाड्रेटिक वो होगा, ध्यान से सुनिएगा, पहले क्वेश्चन करने से पहले मैं आपको बता दूँ, एक बार रिवाइज करा दूँ। क्वाड्रेटिक वो होगा जिसकी डिग्री कितनी होगी, मैक्सिमम टू, और क्यूबिक कौन सा होगा, क्यूबिक वो होगा जिसकी डिग्री होगी थ्री। ठीक है, क्वेश्चन देखते हैं फटाफट, आइए। क्वेश्चन नंबर वन, क्वेश्चन नंबर वन दिया है x की power two plus x, x की पावर टू प्लस एक्स, ठीक है। डिग्री मैक्सिमम कितनी डियर स्टूडेंट्स यहाँ? डिग्री है, यहाँ दो चीजें रिवाइज होती है, डिग्री निकालना भी और कैसा है। डिग्री टू है, इसका मतलब ये क्वाड्रेटिक Polynomial है, यहाँ लिखेंगे क्वाड्रेटिक Polynomial। डिग्री टू है तो यहाँ लिखेंगे quadratic Polynomial। Clear. Second question देखिए इसका, सेकेंड है x माइनस एक्स की power three, x minus x की पावर थ्री, डिग्री कितनी थ्री, इसलिए ये कैसा हो जाएगा my dear student, cubic Polynomial, cubic Polynomial, cubic Polynomial। Third question इसका देखिए, y plus y square plus four, maximum degree कितनी टू, इसलिए ये कैसा क्वाड्रेटिक है ना, लिखेंगे क्वाड्रेटिक Polynomial है। नंबर फोर्थ पार्ट देखिए, चलिए वन प्लस एक्स है dear students, one plus x है मतलब डिग्री कितनी वन, डिग्री वन है, इसका मतलब ये लीनियर Polynomial हो गया आपका। ध्यान से सुनिएगा, लीनियर Polynomial है ना, डिग्री वन तो लीनियर Polynomial, कोई दिक्कत। नंबर फिफ्थ पार्ट, चलिए इसका फिफ्थ पार्ट है थ्री एक्स, थ्री एक्स में डिग्री कितना वन, डिग्री वन मतलब अगेन लीनियर Polynomial है ना, अगेन लीनियर Polynomial। एक और पार्ट है इसका सिक्स, सिक्स नंबर जो पार्ट है वो है आर की पावर टू, वेरिएबल चेंज हो गया लेकिन डिग्री तो टू है ना, डिग्री टू है तो ये कैसा हो गया क्वाड्रेटिक Polynomial, ठीक है, this is quadratic Polynomial। Question number seven, एक और पार्ट है इसका, चलिए ये है सेवन एक्स की power three my dear students, maximum power कितनी है थ्री, यदि पावर थ्री है इसका मतलब ये क्यूबिक Polynomial है, <clears throat> इसका मतलब ये क्यूबिक Polynomial है, क्यूबिक Polynomial। तो माय डियर स्टूडेंट्स <clears throat> मैंने आपको एक्सरसाइज 2.1 और उससे रिलेटेड सारे कंसेप्ट आपको पहले बताए और उस पर बेस्ड जितने क्वेश्चन थे वो समझाए, ठीक है। अपनी एक्सरसाइज 2.1 कंप्लीट हो चुकी है, आप इसको पढ़ लीजिए। इसके आगे अपन नेक्स्ट क्लास में एक्सरसाइज 2.2 को लेके आएँगे। Okay, thank you.